नमस्कार दोस्तों, Study91 पर आप सबका हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। आज हम सब प्रश्नों की श्रृंखला मौर्योत्तर काल से संबंधित प्रश्नों की श्रृंखला को करेंगे। मौर्योत्तर काल यानी मौर्यों के भस्मावशेष पर उदित देशी राज्य और विदेशी राज्य के विषय में आज हम सब जानेंगे। तो मौर्यों के भस्मावशेष पर उदित तीन देशी राज्य थे। कौन कौन? तो पहला आपको शुंग वंश था, दूसरा आपको कण्व वंश था और तीसरा सातवाहन वंश था। ये तीनों राजवंश जो थे ये ब्राह्मण वंश माने जाते हैं। नेक्स्ट जब हम बातें करते हैं तो इसके बाद विदेशी जो है राजवंश कौन कौन से थे, तो इसमें पहला हिंद यूनानी थे, दूसरा आपको जो शक थे, तीसरा पहलव थे और चौथा कुषाण वंशीय शासक थे। तो आज हम सब जो बातें करेंगे आपसे मौर्योत्तर काल में आपको जो है के संबंधित क्विज या जो प्रश्न पूछे गए हैं उन्हें प्रश्नों की एक शानदार श्रृंखला का हल हम सब करेंगे। आइए बिना देरी किए हुए प्रश्नों के श्रृंखला को हल करते हैं। अश्वघोष किसका समकालीन था? तो अश्वघोष आपको बता दें कि किसका समकालीन था, कनिष्क का यह समकालीन था। कनिष्क जो कि प्रथम ये आपको किस वंश से था, तब आप बताइएगा कुषाण वंश से संबंधित था, कुषाण वंश से संबंधित था। इसे द्वितीय अशोक भी कहते हैं, द्वितीय अशोक भी कहा जाता है। साथ साथ आप सबको बता दें चतुर्थ बौद्ध संगति, क्या तो चतुर्थ बौद्ध संगति इसी के समय आयोजित हुई। बौद्ध संगति इसी के काल में आयोजित हुई। ये आपको जो है ये इसकी राजधानी कहाँ थी, तो राजधानी इसके जो थे वह आपको तक्षशिला, आपको तक्षशिला शिला और दूसरे राजधानी इसके मथुरा थी, मथुरा, मथुरा, ये दो राजधानी हुआ करती थी। तक्षशिला के अगर जगह पे पुरुषपुर या पेशावर लिखना है, पुरुषपुर या पेशावर भी इसे कहते थे, पेशावर ये आपको यह इसकी राजधानी हुआ करती थी। ये अश्वघोष था कौन? तो अश्वघोष कनिष्क का मित्र भी था, राज दरबारी कवि भी था, राजकवि कौन था? राजकवि। और इसके साथ साथ आपको और क्या था? तो राजकवि के साथ साथ अश्वघोष जो था ये आपको <clears throat> राजकवि और गुरु ये दोनों था। ये अश्वघोष का जन्म कहाँ हुआ था? तो अश्वघोष का जन्म पाटलिपुत्र में हुआ था, लेकिन पाटलिपुत्र पर आक्रमण करके कनिष्क ने अश्वघोष को अपने साथ उठा ले गया था। अश्वघोष के द्वारा बुद्ध चरितम, कौन सी? तो बुद्ध चरितम, बुद्ध चरितम, चरितम नामक नाटक की रचना अश्वघोष द्वारा किया गया। सौंदरानंद, सौंदरानंद ये आपको जो है ये सौंदरानंद, ये सभी रचनाएं इसके द्वारा की जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, आइए अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न में हम सब देखते हैं विक्रम संवत और शक संवत के बीच कितने वर्षों का आपको अंतर बतलाया गया है। तो विक्रम संवत और शक संवत इन दोनों को कुछ करना नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ एक तरफ आपको 57 57 और एक तरफ 78, यह दोनों जोड़ देना है। 8 7 15 और 12 5, 7 5 12 1 13, 135 वर्ष का आपको दोनों के बीच अंतर माना जाता है। कितना? तो 135 वर्ष का अंतर माना जाता है। ये आपको शक संवत के तिथि है और ये आपको विक्रम संवत के तिथि, विक्रम संवत के तिथि मानी जाती है और दोनों को हम लोग ऐड कर देंगे। इस तरह 135 आपको दिनों का अंतर, वर्ष का अंतर आपको आएगा। नेक्स्ट आइए प्रश्नों के अगले श्रृंखला के ओर चलते हैं। निम्न में से किस वंश के साम्राज्य की सीमाएं बाहर तक फैले हुए थी? ये बड़ा ही फंसाने वाला प्रश्न माना जाता है कि कौन से राजवंश के सीमा जो थे ये भारत से बाहर तक फैले हुए माने जाते हैं। इसमें आपको कुषाण वंश, मौर्य वंश या गुप्त वंश, ये इस प्रश्न में आपको चूंकि सभी की सीमाएं भारत से भारत से बाहर फैली थी, तो यहां पे ऑप्शन में बनाना चाहिए था नहीं फैली थी, तब तो यहां गुप्त वंश हो जाता। लेकिन इसमें से मैं जो ऑप्शन कराऊंगा आपको जो है कुषाण वंश का भारत से बाहर था, साथ ही साथ मौर्य वंश का भी साम्राज्य भारत से बाहर था, क्योंकि अफगानिस्तान से लेकर सीरिया तक आपको जो था इसका शासन माना जाता है अशोक का, ठीक ना। अशोक के समय में सीरिया तक आपको साम्राज्य का विस्तार मिलता है। तो इस प्रश्न को आयोग ने बड़ा ही विवादास्पद माना, लेकिन यदि आप नहीं है बाहर तक नहीं फैली थे तब आप गुप्त वंश को लगा सकते हैं, ठीक। चलिए ये आपको जो है यानी इस ऑप्शन में आप देखोगे तो ये भी है और ये भी है, इन दोनों का भारत से बाहर है और आयोग ने कुषाण वंश को आंसर माना है। किसे? कुषाण वंश को आयोग ने माना है कि इसका साम्राज्य भारत से बाहर, चूंकि कनिष्क के काल में भारत का साम्राज्य जो था कैस्पियन सागर की सीमा तक फैले हुए थी। नेक्स्ट आइए, बौद्ध ग्रंथ मिलिंद पनोह किस हिंद यवन शासक पर प्रकाश डालता है? तो ये आपको मिंडार जो है यही हिंद यवन शासक था और इसी पर जो है कि मिलिंद पनोह प्रकाश डालता है। मिलिंद पनोह का शाब्दिक अर्थ होता है, जानते हैं क्या? शाब्दिक, शाब्दिक, शाब्दिक अर्थ, ठीक ना, अर्थ मिलिंद के प्रश्न, मिलिंद, मिलिंद के प्रश्न, ये आपको इसका शाब्दिक अर्थ होता है। इसकी रचना किसने की थी? तो रचना बौद्ध भिक्षु आपको नागसेन, बौद्ध भिक्षु नागसेन ने की थी। और नागसेन और मिलिंद यानी मिंडार जो था हिंद यवन शासक, इसी के बीच कुछ गूढ़ रहस्य बातों पर प्रश्न होता है और उन्हीं प्रश्नों का जवाब नागसेन के द्वारा दिया जाता है और यही आपको इसमें संकलित है। यानी मिलिंद पनोह जब पूछे कि किस धर्म की पुस्तक है तो यह बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथ है, बौद्ध धर्म से संबंधित धर्म ग्रंथ, संबंधित ग्रंथ आपको माना जाता है। ये हम सबने बातों को देखा। नेक्स्ट आइए, बिना बेगार के किसने सुदर्शन झील का निर्माण कराया? बिना बेगार मतलब के आपको जो है बिना बेगार का किसने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार करवाया? जब पूछे कि सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया, तो आपको मैंने बताया भी है और फिर बता दे रहा हूं कि इसका निर्माण जो था आपको पुष्यगुप्त वैश्य द्वारा कराया गया था। पुष्यगुप्त वैश्य द्वारा, गुप्त वैश्य द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। ये आपको झील कहाँ है? तो आपको जूनागढ़ में, जूनागढ़ में आपको सौराष्ट्र प्रांत आपको बोलते हैं, यहीं पर आपको स्थित था। इसका निर्माण किसके समय में हुआ था? तो किसके समय में जब पूछे किसके समय में, तब आप जवाब दीजिएगा कि चंद्रगुप्त मौर्य के काल में, चंद्रगुप्त मौर्य के काल में उसके प्रांतपति पुष्यगुप्त वैश्य द्वारा आपको इसका निर्माण करवाया गया था। लेकिन पूछ रहा बिना बेगार का, तब आप जवाब दीजिएगा रुद्रदामन प्रथम। ये रुद्रदामन प्रथम था कौन? तो रुद्रदामन प्रथम जो था ये आपको शक शासक था, शक शासक माना जाता है। और इसी के द्वारा जूनागढ़ अभिलेख, जूनागढ़ अभिलेख, ठीक ना, इसी के द्वारा लिखवाया गया है। और जूनागढ़ अभिलेख की खासियत यह है कि संस्कृत भाषा में लिखा गया यह प्रथम अभिलेख है। इसने सातवाहन वंशीय शासक तथा कुषाण वंशीय शासक, कुषाण वंशीय शासक को पराजित किया, को पराजित किया। ये पूरे इसकी बातें हुई। ये इससे संबंधित महत्वपूर्ण बात आपको देखने को मिलता है। चलिए नेक्स्ट आइए अगले प्रश्न पर। कनिष्क के सारनाथ बौद्ध प्रतिमा अभिलेख, यानी सारनाथ में जो आपको कनिष्क के द्वारा निर्माण कराया गया था, इसके धम्मेद शिखर जिसे बोलते हैं या धम्मेक स्तूप के नाम से जानते हैं, इसका निर्माण कब हुआ था? तो 81 ईस्वी में कनिष्क के आपको जो है सारनाथ स्तूप के जानकारी प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट आइए प्रश्न में, अगले प्रश्न में देखते हैं, भागलिया की मुद्राएं निम्नलिखित में से कहां से प्राप्त हुई हैं? ये थोड़ा सा कठिन प्रश्न बनता है। और कौशाम्बी से हुई है या नासिक से, गोदावरी से, या आपको नर्मदा से या गोदावरी कृष्णा घाटी से। तो भागलिया पहले तो आपको जानना होगा। कौशाम्बी कहाँ है? तो कौशाम्बी जो है यह आपको उत्तर प्रदेश में स्थित माना जाता है। जब आपको नासिक पूछे तो नासिक महाराष्ट्र में स्थित है। जब आपसे पूछे कि नर्मदा घाटी कहाँ है तो नर्मदा घाटी ये आपको कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। और जब गोदावरी पूछे तो कृष्णा, गोदावरी और कृष्णा घाटी, तब ये आपको आंध्र प्रदेश में है। तो ये भोगलिया जानने से पहले आपको जानना होगा कि भोगलिया है कहाँ। भोगलिया जो है ये नर्मदा घाटी में स्थित है और यहीं से आपको भोगलिया की मुद्राएं आपको प्राप्त हुए हैं। ये आपको जो है कि अब यहीं पे कहोगे तो थोड़ा सा नर्मदा घाटी के विषय में आपको बता देंगे कि नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ हुआ था। तो नर्मदा नदी अमरकंटक से निकली है। अमरकंटक, कंटक की पहाड़ी से आपको पहाड़ी से इसका उद्गम हुआ है। जब पूछे कि इसकी कुल लंबाई कितनी है, कुल लंबाई, तब भैया नर्मदा की बता देना 1320 किलोमीटर इसकी लंबाई है। सबसे अधिक मध्य प्रदेश में बहती है, लेकिन नर्मदा को गुजरात के जीवन रेखा कहा जाता है, जीवन रेखा कहते हैं, ठीक ना। ये बातें हुई। और तो और साथ ही साथ नर्मदा से संबंधित एक बात और जान लीजिए कि इसी पर अनूप जलप्रपात स्थित है। कौन सा? अनूप जलप्रपात, जलप्रपात इसी पर आपको जो है स्थित है। साथ ही साथ आपको नर्मदा से ये क्या बनाती है, तो ये आपको नर्मदा जो है एस्चुरी का निर्माण करती है, एस्चुरी का निर्माण करती है। ये आपको मैंने सारे बातें बताई है। चलिए नेक्स्ट आइए अगले प्रश्न में, किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? तो वह था पानचाऊ। पानचाऊ जो था इसने ही पहली बार कनिष्क को हराया, पहली बार कनिष्क को हराया। लेकिन कनिष्क एक साम्राज्यवादी शासक था और वह मानने वाला नहीं था। ऐसी स्थिति में कनिष्क ने दूसरी बार इसे पराजित किया। कनिष्क द्वारा दूसरी बार पराजित हुआ, दूसरी बार पराजित हुआ। ये जो था ये प्रमुख बातें हम सबके पास देखने को मिलते हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट देखिए, बुद्ध का किसके सिक्कों पर अंकन हुआ है? ये आपको बुद्ध का अंकन कनिष्क के सिक्कों पर हुआ है। चूंकि कनिष्क प्रथम शासक था जिसने, यानी कनिष्क के काल में, ये देख लीजिए, कनिष्क के काल में मूर्ति पूजा प्रारंभ हुई, मूर्ति पूजा प्रारंभ हुई। और कनिष्क जो थे ये प्रथम शासक था, प्रथम शासक जिसने महात्मा बुद्ध को ईश्वर के रूप में पूजा, ईश्वर के रूप में पूजा, ये बात हुई। और इसी के समय से कनिष्क के काल से ही मूर्ति पूजा प्रारंभ हुई। इसके समय में मूर्ति कला के दो शैली प्रसिद्ध थी। एक आपको गांधार शैली और दूसरा मथुरा शैली। गांधार जो कि पुरुषपुर, तक्षशिला या पेशावर मैंने बताया, यही आपको मथुरा शैली थी। चलिए नेक्स्ट देखिए, बाल विवाह प्रथा किसके काल में प्रारंभ हुई? तो बाल विवाह प्रथा मौर्य काल में, कुषाण काल में, गुप्त काल में या हर्षवर्धन के काल में। तो ये आपको किसके काल में? तो कनिष्क के काल में बाल विवाह जो था ये प्रारंभ हुआ। किसके? कनिष्क के काल में, ठीक ना, कनिष्क के काल में।
के काल में बाल विवाह प्रथा प्रारंभ हुआ। तो कनिष्क, आपको जवाब देना है कि कनिष्क किस वंश से था, तो कुषाण वंश का शासक कनिष्क माना जाता है। नेक्स्ट आइए अगले प्रश्न में, अश्वघोष किसका समकालीन था? शायद एक बार आप सबने किया है, और अश्वघोष जो था कनिष्क का समकालीन माना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न में, सर्वाधिक संख्या में सोने के सिक्के किसने जारी किए? तब ये जवाब आपको देना पड़ेगा। और सर्वाधिक सिक्के सोने के किसके द्वारा जारी किए गए, तब आप जवाब दीजिएगा कि आपको जो है गुप्तों के काल में, किसके काल में? गुप्तों के काल में, गुप्तों के काल में। अब यहां पर और बातें भी मैं बता दे रहा हूं। गुप्तों के काल में सबसे अधिक सोने जारी किए गए। कुषाणों के काल में क्या हुआ? तो सर्वाधिक जो है, सर्वाधिक शुद्ध स्वर्ण सिक्के जारी किए गए, सिक्के जारी किए गए, ये बात हुआ। नेक्स्ट जब पूछे तब आप जवाब दीजिएगा कि मौर्यों के काल में, आपको गुप्तों के काल में सबसे अधिक, और इंडो ग्रीक के काल में आपको सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के जारी किए गए, जारी किए गए। ये आपको बातें हुई। ठीक, चलिए नेक्स्ट आइए हम लोग देखते हैं किसने भारत को कीमती पत्थरों के एकमात्र माता कहा है। ये आपको एरियन ने, स्ट्रैबो ने, प्लिनी ने, आपको तो टॉलमी, ये टोलमी नहीं टॉलमी, टॉलमी के द्वारा, किसके द्वारा एकमात्र स्वर्ण आपको जो है कहा गया है? तो ये कोई और नहीं, ये आपको प्लिनी के द्वारा। ये प्रश्न सिविल में, आईएएस में पूछा है, ठीक है ना, ये आईएएस का प्रश्न है, आप सबको चूंकि करा दिया, ठीक, कि धीरे धीरे आप सब भी सीखते चले, एक एक स्टेप बाय स्टेप चीजों को समझें।
नेक्स्ट देखो भाई, अगला, भारतीयों के लिए महान सिल्क मार्ग किसके द्वारा आरंभ कराया गया? तो महान सिल्क मार्ग जो था इसकी शुरुआत करने वाला आपको कनिष्क माना जाता है। कनिष्क के काल में ही आपको जो है पहली बार आपको सिल्क मार्ग के शुरुआत हुई। अब यहीं पे अशोक जानते हैं मौर्य वंश का सबसे महान शासक। हर्षवर्धन अभी आगे बताएंगे कि आपको गुप्तों के भस्मावशेष पर उदित राज्य में हर्षवर्धन के विषय में आपसे चर्चा परिचर्चा की जाएगी। अब आया फाहियान। तो फाहियान जो था ये आपको गुप्त काल में आया था और चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में यह आया था और इसने भारत में आकर बौद्ध धर्म के विषय में जानकारी प्राप्त की और यहां से कई बौद्ध साहित्य को ईरान ले गया, चाइना ले गया। और इसके साथ साथ इसने एक पुस्तक लिखी फो क्यों की, इसके द्वारा आपको लिखी गई। चलिए नेक्स्ट हम सब आइए अगले श्रृंखला में चलते हैं। कौन सी कला शैली भारतीय और यूनानी कला शैली का मिश्रित रूप है? ये आपको शिखर, वेरा, गांधार या नागर। तो मैंने बताया, आप सबको बताया भी हूं कि गांधार शैली जो है ये आपको मिश्रित शैली है और ये किसके काल की है? तो कनिष्क के काल की है। किसके? कनिष्क के काल की। और दूसरी कनिष्क के साल काल की शैली कौन थे? तो मथुरा शैली थी। कौन सी? मथुरा शैली। और ये आपको मथुरा शैली जो थी पूर्णतः भारतीय शैली थी, पूर्णतः भारतीय शैली मानी जाती है। ये दोनों शैली किससे संबंधित है? तो ये मूर्ति कला की शैली है। किसकी? मूर्ति कला की आपको शैली मानी जाती है। यहां तक आप सबको चीजें समझ में आ रही होंगी। चलिए नेक्स्ट देखता हूं। निम्नलिखित चोल शासकों में जिसने बंगाल की खाड़ी में चोल झील का निर्माण करवाए। चोल कहां से आ गया भाई? चोल चोल वंश तो है नहीं। चलिए जो भी है, राजेंद्र चोल, अधिराज, कोलुतिंग या राजराज प्रथम, इनमें से किसके द्वारा आपको कराया जाता है? तो यहां पर आपको राजेंद्र चोल प्रथम के द्वारा चोल झील का निर्माण कराया जाता है। अब राजेंद्र चोल जो था, यहां से अगर जानना हो तो बातें और भी है। ये राजराज प्रथम जो था श्रीलंका पर आक्रमण करने वाला करने वाला प्रथम चोल शासक, चोल शासक, ये बात आप कह सकते हो, चोल शासक। ये आपको पहला ऐसा शासक था जिसने क्या किया था, तो श्रीलंका के उत्तरी भाग पर विजय प्राप्त की थी, जबकि राजेंद्र चोल संपूर्ण श्रीलंका पर अधिकार कर लिया था, यानी संपूर्ण श्रीलंका को जीत लिया था। और इसने ही आपको बंगाल की खाड़ी में चोल झील का निर्माण किया। चलिए नेक्स्ट, निम्न में से किन दो विद्वानों ने कनिष्क के समय में बुलाए गए बौद्ध संगति में भाग लिया? वसुमित्र, अश्वघोष, उपाले और कात्यायन। निम्न में से किन दो विद्वानों ने, तो कूट में 1 और 2, 1 तथा 3, 2 3 और 3 4। तो आप सबको पता है कि अश्वघोष और वसुमित्र ये दोनों जो थे ये आपको भाग लिए थे। वसुमित्र जो था ये अध्यक्ष था और अश्वघोष जो था ये आपको उपाध्यक्ष था। ये दो बातें थी, एक अध्यक्ष था और एक उपाध्यक्ष के रूप में था। ये यहां से बातें हमको देखने को मिलता है, ठीक ना। नेक्स्ट आइए, कुषाण राजाओं ने देवपुत्र जैसी पदवियां धारण की थी। कनिष्क के पूर्ववर्ती राजाओं ने भी सर्वलोकेश्वर या सर्वलोकेश्वर, महेश्वर जैसे पदवियां धारण की थी। यह दर्शाता है कि कुषाण राजा प्रभु शिव भक्त थे, बड़ी बड़ी पदवियां धारण करते थे जो शक्ति तथा ख्याति का प्रतीक था, या दैवीय राजतंत्र में विश्वास रखते थे, या अपने सिक्कों पर संस्कृत में लेख लिखवाते थे। तो आपको इससे यह पता चलता है कि ये लोग जो थे शैव मत के अनुयायी थे और शैव मता अनुयायी या शैव धर्मानुयायी ये माने जाते हैं। नेक्स्ट अगले प्रश्नों के ओर हम लोग चलते हैं और अगले प्रश्न में आइए हम लोग देखते हैं कि लेख युक्त रूप चित्रांकित सिक्के सर्वप्रथम भारत में किसके द्वारा जारी किए गए? शुंगों के द्वारा, शकों के द्वारा, हिंद यूनानियों के द्वारा या आपको सातवाहनों के द्वारा? किसके द्वारा? तब आप जवाब दीजिएगा कि सर्वप्रथम लेखयुक्त सिक्के हिंद यूनानी शासकों के द्वारा जारी किए गए। और हिंद यूनानी शासकों में आप सबको नाम बता दूं कि मिंडार प्रथम शासक था जिसने लेखयुक्त सिक्के जारी किए। कौन? मिंडार प्रथम शासक था जिसने लेखयुक्त सिक्के जारी किए। नेक्स्ट आइए प्रश्न में, संस्कृत का प्राचीनतम अभिलेख प्राप्त हुआ है। तो संस्कृत भाषा का सबसे प्राचीनतम या प्रथम जो अभिलेख है, ये मैंने पीछे भी बताया कि गिरनार से प्राप्त हुआ है। गिरनार से प्राप्त अभिलेख को है, गिरनार को जूनागढ़ के नाम से भी जानते हैं। किसे? जूनागढ़, जूनागढ़ का अभिलेख, ठीक ना, अभिलेख। अब यहीं पे इसकी रचना किसने की, तो इसकी रचना जो है ये आपको जो है किसने की, तो शक शासक रुद्रदामन, शक शासक रुद्रदामन, रुद्रदामन के द्वारा यह आपको जारी किया गया। नेक्स्ट आप देखोगे तब आप पूछोगे कि और जो है कि शकों के द्वारा और कौन सा काम किया गया, तो ये आपको इसके बाद यह संस्कृत भाषा का प्रथम अभिलेख है। संस्कृत भाषा का प्रथम अभिलेख, ये प्रथम अभिलेख माना जाता है। नेक्स्ट जब आपसे पूछे कि जूनागढ़ अभिलेख जो है, इसी अभिलेख में अशोक एवं चंद्रगुप्त दोनों का उल्लेख मिलता है, दोनों का उल्लेख मिलता है। ये बातें आप सबको देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट, मातृदेवी उमा का नाम किसके सिक्कों पर मिलता है? तो आपको कणिद के, हिंद यवन के, कुषाण के या शकों के। तो आपको बता दें कि कुषाण वंशीय शासक वीम कडफिसस के सिक्कों पर आपको जो है इसकी जानकारी प्राप्त होते है। इसके सिक्कों पर शिव, पार्वती यानी उमा, ठीक ना, पार्वती, नंदी, विष्णु, कार्तिकेय, के आपको ये सभी आपको जो है सिक्के, इनके सिक्कों पर इनके जानकारी प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट आइए, भारत में सर्वाधिक मात्रा में शुद्ध सोने के सिक्के किसके किन शासकों के शासनकाल में जारी हुए? तो यूनानियों के या शकों के, कुषाणों के या गुप्तों के। तो मैंने आपको बताया कि सबसे सर्वाधिक शुद्ध सिक्के वीम कडफिसस के सिक्के थे, फेसस इसके सिक्के सबसे थे। ये आपको सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के जारी किए, सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के जारी किए, सिक्के जारी किए के। और सबसे अधिक स्वर्ण सिक्के जारी किए, स्वर्ण सिक्के जारी किए। ये दोनों प्रश्न आपको जो है बातें मिलती हैं। नेक्स्ट, कनिष्क कालीन व्यापार की जानकारी किस पुस्तक से मिलती है? तो कनिष्क कालीन व्यापार की जानकारी जो है ये आपको जो है के सौंदरानंद से मिलती है, या बुद्ध चरितम से मिलती है, या अवदान शतक से मिलती है, या आपको दिव्यावदान से मिलती है। किस पुस्तक से मिलती है? तो अवदान शतक से आपको जो है ये मिलती है। ये दोनों अश्वघोष के द्वारा लिखा गया है, अश्वघोष के द्वारा लिखा गया है, और दोनों संस्कृत भाषा में लिखा गया है, संस्कृत भाषा में लिखा गया है। जबकि दिव्यावदान नेपाली बौद्ध साहित्य है, नेपाली बौद्ध साहित्य माना जाता है, ठीक ना। और अवदान शतक में आपको जो है कि कनिष्क कालीन व्यापार के जानकारी प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट, किस राजवंश ने सर्वाधिक तांबे के सिक्के जारी किए? तो आपको सर्वाधिक तांबे के सिक्के जारी करने वाला राजवंश कोई और नहीं, यह भी आपको कुषाण वंश ही है। और कुषाण वंश में कनिष्क कनिष्क ने सर्वाधिक आपको किसके सिक्के, तो तांबे के सिक्के जारी किए और तांबे के सिक्कों पर कनिष्क को बलि चढ़ाते हुए दिखाया गया है। एक तरफ भैंसा का गर्दन है और दूसरे तरफ कनिष्क जो है तलवार लिए, इस तरह से तलवार लिए दिखाया गया है और ये आपको जानकारी प्राप्त होते है। नेक्स्ट, कुषाण मुद्रा प्रणाली में निम्नलिखित में से किस देवता का अधिक लंबा इतिहास है? तो कुषाण पूछ रहा है तो शिव का सबसे लंबा इतिहास आपको बताया गया है। किसका? भगवान शिव का कुषाण कालीन मुद्रा प्रणाली। अच्छा नहीं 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 नहीं, एक मिनट एक मिनट, कुषाण ये तो सॉरी शिव का नहीं, मुद्रा प्रणाली में किस देवता का अधिक लंबा इतिहास है? तो वो देवता कोई और नहीं, महात्मा बुद्ध को दैवीय रूप में पूजा गया और बुद्ध का उल्लेख सबसे अधिक जो है लंबा इतिहास मिलता है। चूंकि कनिष्क जो था यह बौद्ध धर्म के महायान शाखा का अनुयायी था और इसी के काल में चतुर्थ बौद्ध संगति का आयोजन कश्मीर के कुंडलवन में आपको आयोजित किया गया था। कहां पे? कश्मीर के कुंडलवन में। नेक्स्ट देख भाई, आंध्र सातवाहनों के सबसे लंबी सूची किस पुराण में मिलती है? वायु पुराण में, मत्स्य पुराण में, विष्णु पुराण में या उपयुक्त में से किसी में नहीं? तो आपको सबसे अधिक जो मिलती है वह मत्स्य पुराण में इनके सबसे लंबी सातवाहन वंशीय राजाओं के आपको सूची ज्ञात होती है। अब यहीं पे आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि आपको इनका नाम आंध्र सातवाहन वंश क्यों था या इस वंश का संस्थापक कौन था? तो इस वंश का संस्थापक जो था वह आपको सिमुक या सिंधुक, सिमुक या सिंधुक को इस वंश का संस्थापक कहा जाता है। और आपको क्या है, तो आप जो है कि आगे जो हमको बताएंगे ये बताएंगे कि इस वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक या प्रथम शक्तिशाली शासक, तब बताइएगा सातकर्णी प्रथम, सातकर्णी प्रथम। इतिहास में लिखा है कि युद्ध के मामले में जहां सातकर्णी अद्भुत था, वहीं हाल जो था शांति प्रियता के मामले में अद्भुत माना गया है, ठीक ना। अब इसमें सबसे महान शासक, तो सबसे महान शासक जो था वह आपको गौतमी पुत्र शातकर्णी, गौतमी पुत्र शातकर्णी।
शातकर्णी ये आपको सबसे महान माना गया है। और गौतमीपुत्र शातकर्णी के विषय में यह कहा जाता है कि इसके घोड़े 3 समुद्र के पानी पिया करते थे, ऐसी जानकारी आपको प्राप्त होते हैं। ठीक, चलिए नेक्स्ट प्रश्न में चलते हैं। कलिंग नरेश खारवेल निम्न में से किस वंश से संबंधित था? आपको कलिंग वंश से, हिरण्यक वंश से, चेदी वंश से या आपको कदम्ब वंश से? तो कलिंग नरेश खारवेल जो था चेदी वंश से था। इस वंश का संस्थापक मेघवाहन था, मेघवाहन को कहा जाता है। और इस वंश को एक और नाम, एक अन्य नाम क्या मिलता है? महामेघवाहन, महामेघवाहन वंश, वाहन वंश में इस वंश का एक अन्य नाम मिलता है। ये खारवेल जो था ये आपको इस वंश का महानतम शासक था, इस वंश का महानतम शासक माना जाता है। और इसी के द्वारा एक अभिलेख लिखवाया जाता है, हाथी गुफा अभिलेख। हाथी गुफा अभिलेख इसी का अभिलेख माना जाता है। साथ ही साथ आप सबको बता दूं कि यह जो था जैन मत को मानने वाला था, जैन धर्म का अनुयायी था, का अनुयायी माना जाता है। ये प्रमुख बातें रही। नेक्स्ट आइए अगले प्रश्न से। तो अगले प्रश्न के श्रृंखला को देखते हैं। पृथिव्याः प्रथम वीरा, ये आपको कई जगह अमोघ वर्ष देता है, कई जगह आपको गौतमी पुत्र शातकर्णी देता है, लेकिन इसका यदि देखा जाए तो वास्तविक आंसर जो होगा वह गौतमी पुत्र शातकर्णी ही माना जाता है कि पृथिव्याः प्रथम वीरा था। लेकिन पृथिव्याः प्रथम वीरा कहीं कहीं आंसर में अमोघ वर्ष का भी उल्लेख करता है। नेक्स्ट, प्राचीनतम उपलब्ध भारतीय सिक्के किस धातु के थे? तो सबसे प्राचीनतम जो था वह चांदी के सिक्के आपको प्राप्त हुए हैं। किसके? चांदी के सिक्के प्राप्त हुए हैं। वैसे सबसे पहला प्राप्त धातु मानव द्वारा प्रयोग की गई प्रथम धातु ये आपको हुई, ठीक ना, ये बातें हुई। नेक्स्ट, सातवाहनों के राजधानी कहाँ थी? तो सातवाहनों की राजधानी आपको अमरावती में थी। कहां पर? अमरावती में सातवाहनों के राजधानी ज्ञात होते हैं। साथ साथ ही इनकी एक राजधानी पुरुषपुर भी मिलती, सॉरी पैठन, या आपको उसे एक और नाम पैठन प्रतिष्ठान, प्रतिष्ठान में आपको आरंभिक सातवाहन वंश के राजधानी, आरंभिक सातवाहन वाहन वंश के राजधानी ये कहां थे? तो यहीं पर थे। नेक्स्ट देखिए भाई, आपको बाल विवाह प्रारंभ हुए तो कुषाणों के काल में बाल विवाह प्रारंभ हुआ। नेक्स्ट, मनुस्मृति मुख्यतया संबंधित है, तो मनुस्मृति आपको किससे? कानून से संबंधित पुस्तक मानी जाती है। यानी भारतीय धर्म ग्रंथों के अनुसार मनुस्मृति को सबसे प्राचीनतम आपको ग्रंथ माना जाता है और यह आपको ईसा पूर्व द्वितीय सदी में आपको इसकी रचना हुई थी। कब? ईसा पूर्व द्वितीय सदी में इसके रचना और किसके काल में हुई थी? तब जवाब देना शुंग वंश के काल में, वंश के काल में इसके रचना हुई थी। ये सबसे प्राचीनतम एवं लंबा स्मृति, ठीक ना, यही है। और इसी में मनु के शुंग वंश के काल में एक वाक्य बड़ा ही प्रसिद्ध है, यत्र पूज्यन्ते नारी रमन्ते तत्र देवता। ये आपको कहां से? तो यहीं से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट, यह तथ्य कि सातवाहन समुद्री व्यापार करते थे तथा उनके पास जल सेना थी, एक विशेष दोहरे मस्तूल के जहाज वाले सिक्के की उपलब्धता से सिद्ध होता है कि राजवंश के किस कथाकथित शासक ने सिक्के जारी किए थे। तो यज्ञ श्री सातकर्णी के सिक्कों पर आपको जो है व्यापार जहाज का चित्र अंकित है, पानी जहाज का चित्र अंकित है, जिससे यह बात की जानकारी मिलती है कि सातवाहन वंशीय शासक जो थे ये आपको क्या करते थे, तो समुद्री व्यापार भी किया करते थे। नेक्स्ट, निम्न में से किसने वह अभिलेख उत्कीर्ण करवाया जिसमें काठियावाड़ में एक बृहद कृत्रिम झील के पुनर्निर्माण का उल्लेख है? तो ये कोई और नहीं, शक शासक रुद्रदामन। कौन था? शक शासक रुद्रदामन। शक शासक रुद्रदामन के आपको सिक्कों पर इस तरह की बातें देखने को मिलती हैं। ठीक, ये बातें हुआ। काहे भाई, सही से लिखाओ ना, ये आपको हुआ। नेक्स्ट, प्राकृतिक कविताओं के संग्रह गाथा सप्तशती में मिलता है प्रेम गाथाओं का वर्णन, आपको पूजा अनुष्ठानों का, ज्योतिष शास्त्रों का या राजाओं के ऐतिहासिक जीवन के जानकारी मिलती है। तो इसमें प्रेम कथाओं का वर्णन मिलता है। और गाथा सप्तशती की रचना किसने की थी? तो इसका रचनाकार आपको कौन था? सातवाहन वंशीय शासक हाल था। गाथा सप्तशती जो थे ये आपको प्राकृत भाषा में लिखे गए पुस्तक है और इस पुस्तक में हाल ने अपने प्रेम प्रसंगों का वर्णन किया है। प्राचीन भारतीय ग्रंथों में यवन प्रिय शब्द किसके लिए कहा गया है? तो काली मिर्च को यवन प्रिय शब्द कहकर संबोधित किया गया है। नेक्स्ट, प्रसिद्ध वैयाकरणिक पतंजलि किसके समकालीन थे? तो पुष्यमित्र शुंग के ये समकालीन भी थे और इसके मित्र भी थे, एवं पुष्य पतंजलि जो थे ये आपको इसके राजगुरु भी थे। राजगुरु किसके? तो पुष्यमित्र शुंग के राजगुरु भी थे। और इनके द्वारा आपको दो अश्वमेध यज्ञ करवाया गया था। पतंजलि ने ही यवनों के आक्रमण के जानकारी मिलती है। इनके द्वारा आपको अष्टाध्यायी पर टीका लिखा जाता है, ठीक ना।
अष्टाध्यायी पर टीका और इसके साथ साथ योग सूत्र के रचना और योग विद्या के, योग दर्शन के जनक भी माने जाते हैं। निम्न में से किस राजा परिवार में महिलाएं बौद्ध धर्म को प्रश्रय देती थी जबकि पुरुष प्रायः वैदिक धर्म का पालन करते थे? तो यह कोई और नहीं, यह आपको सातवाहन वंश था। सातवाहन वंश की महिलाएं प्रायः बौद्ध धर्मावलंबी बतलाई गई हैं और पुरुष जो है ये आपको भागवत धर्म को पालन करने वाले या ब्राह्मण धर्म को पालन करने वाले बतलाए गए हैं। सातवाहनों की राजकीय भाषा क्या थी? तो सातवाहनों की राजकीय भाषा प्राकृत थी। यद्यपि ये संस्कृत भी बोला करते थे, संस्कृत का भी इस्तेमाल इनके समय में किया जाता था, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में साकेत एवं माध्यमिका पर आपको इंडो ग्रीकों के आक्रमण के जानकारी मिलती है? तो ये आपको महाभाष्य ग्रंथ है। और महाभाष्य किसके द्वारा लिखा गया है? तब आप जवाब देंगे कि आपको जो है पतंजलि के द्वारा। पतंजलि ने ही जो अष्टाध्यायी पर टीका मैंने लिखा उसे ही महाभाष्य भी कहते हैं। वैसे मालविका अग्निमित्रम, मालविका अग्निमित्र एकदम से वही बाबत हो गई, मित्रम, मालविका अग्निमित्रम, क्या यार ये सब तो देख भाई, बस एक सेकंड हो गया। मालविका अग्निमित्रम, ये अग्निमित्रम में आप सबको देखने को मिलता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसका Periplus of the Erythraean Sea में दक्षिणापथ के दो महत्वपूर्ण अंतरराज्य बाजार के रूप में उल्लेख मिलता है? तो ये कोई और नहीं, प्रतिष्ठान और तगर, ये दो जो हैं इन्हीं दोनों के जानकारी आपको प्राप्त होते हैं। प्रतिष्ठान और तगर के जानकारी प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट आप जब देखोगे तो अगले आपको प्रश्न में मिलता है कि निम्न में से किसने शुंगों का संबंध आपको जो है के ईरान से जोड़ा है? तो ये शुंगों का संबंध ईरान से जोड़ने वाले कोई और विद्वान नहीं बल्कि हरप्रसाद शास्त्री थे, और इन्होंने शुंगों का संबंध ईरान से जोड़ा है। शुंगों की भारत में 5 शाखाएं बतलाई गई हैं, जिसमें से सबसे महान शाखा जो थे वो सौराष्ट्र या उज्जैनी शाखा थे, और जिसका सबसे महानतम शासक रुद्रदामन कहा गया है। नेक्स्ट, अवंती स्थित कौन से शुंग शासक को महाकवि कालिदास ने अपने नाटक में वर्णन किया है? तो वो और कोई नहीं, अभी बताया कि मालविका अग्निमित्रम में आपको जानकारी मिलती है। मालविका अग्निमित्रम, ठीक ना, इसमें जानकारी क्या मिलती है? तो इसमें यवनों को पराजित करने के जानकारी। और एक तरफ नाम है मालविका, ये है राजकुमारी साहिबा, और अपने अग्निमित्र साहब अपने प्यार के जाल में फांग ले और इन्हें ले भागे। उसी में मालविका अग्निमित्रम में अग्निमित्र और मालविका के प्रेम प्रणय के चर्चा की गई है। किसके? प्रेम प्रसंगों के चर्चा है। नेक्स्ट, पुराणों में सातवाहन वंश का मतलब क्या बताया गया है? तो इसे आंध्र भृत्य कहकर संबोधित किया गया है, जबकि अभिलेखों में क्या कहा गया है? तब सातवाहन कहा गया है, इसीलिए इन्हें वाहन, इसे आपको आंध्र सातवाहन वंश कहा जाता है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, तो इस तरह प्रश्नों की श्रृंखला समाप्त हुए। नमस्कार, आपका दिन मंगलमय हो और आप सब एकदम शानदार तरीके से अपने प्रश्नों की श्रृंखला को हल करें। ठीक, जय हिंद, जय भारत।